आज का विशय है आरोहन आरोहन एक कहानी है जो की अंतराल में संकलित है आरोहन कहानी में लेखक ने परवता-रोहन की जरूरत और वर्तमान समय में उसकी उप्यगिता को रिखांकित किया है परवतिये प्रदेश के रहने वालों के जीवन संघश तथा प्राकृतिक परिवेश से उनके संबंधों को चित्रत किया है किस तरहां परवतिये प्रदेशों में प्राकृतिक आबदा, भूस खलन, पत्थरों के खिसकने से पूरा जीवन तथा समाज नश्ट हो जाता है जीवन चर्या का भाग है किन्तु उन्हें आश्यर तब होता है जब बता चलता है कि वही आरोहन जो लगातार चड़ते उतरते हैं परवतों से उसे ही आरोहन कहा है आरोहन किसी को नौकरी भी दिला सकता है इस कहाने के माध्यन से लेखक ने परवतिये प्रदेश की बारी कियों उनके जीवन के सुक्ष्म अनुभवों परंपराओं रिती रिवाजों उनके संघर्षों यातनाओं को संजीदगी के साथ रचा है मैदानी इलाकों की तुलना में परवतिये प्रदेशों की जिंदगी कितनी कठिन, जटिल, दुख और संघर्ष में होती है उसका विशद विवरण ये कहानी प्रस्तुत करती है ठीके तो अब हम ये कहानी है इसलिए आरोहन को पूरी कहानी के तौर पर पढ़ेंगे सिर्व एक्चित्र मैं आपको दिखाऊंगी और इसके बाद पूरी कहानी की तरहा मैं उसको विख्यायत करती चलोगी ठीके बच्चे? भूप सिंग और रूप सिंग दो भाईयों की ये कहानी है रूप सिंग पूरे ग्यारा साल के बाद अपने गाउं माही की तरफ चलता है और साथ में किसे लेके जा रहा है शेकर कपूर को जो कि उसके गौड़ फादर कपूर सहब का बेटा है I.S. की ट्रेणिंग उसने पूरी की है और बस उन्होंने देवकुंड स्टॉप से उत्रे और वही माही 15 किलो मीटर दूर रह गया था माही क्या वह गाउं आज भी वहाँ जाने के लिए सडके ना थी परवतों के दुरगम रास्ते थे जिन्हें पार करके वहाँ जाते थे रूप सिंग शेकर को पैदल गाउं ले जाना अपनी और गाउं की तोहीन या बेज़ती अपमान समझ रहा था इसलिए वह चाता था कि कुछ सवारी मिल जाए जिससे वह वहां तक महँच जाए वनना पैदल चल कर जाने में तो शाम हो जाएगी शेकर अपनी दूरबीन से पहाडों के सौंदरे को देख रहा है और अपनी आँखों को त्रिक कर रहा होता है चाय पीते वे चाय वाले से वह पूछता है कि क्या यहां कोई गोड़ा गोड़ा मिलेगा जिससे हम माही जा सके तब ही वहां पर पत्थरों पर बैठा एक लड़का बैठा होता है जिसका नाम होता है मही वह कुछी देर में दो गोड़े लेकर वहां पहुँच जाता है मतला कि इस पर बैठकर अब हम चलते हैं माही की तरफ घोडों पर सवार होकर दोनों मित्र पहले पाहाड पर चढ़ने लगते हैं महीप शेखर कोई घोड़े के साथ साथ पैदर आगे बढ़ता है ठीक ठाक रास्ता इस पाहाड से उतरने के बाद चढ़ाईयों और ढालानों के बीच धूम छाओं शुरू होती है पहाडों पर जहां तहां घर बने हैं छोटे-छोटे कुकुर मुत्ते से प्रतीत हो रहे हैं कुकुर मुत्तादम इश्रों के जैसे प्रतीत होते हैं दिख रहे हैं बादलों से घिरे पहाड, मीचे नदी बह रही है कौनसी नदी का नाम क्या बताया है यहाँ पर सूपिन नदी जो है बै रही है हर्याली है स्थानिय भाइशा में लोग बात कर रहे हैं स्थ्रिया मधूर कंट से गाने गा रही है यह एक मंत्र मुग्द कर देने वाला पूरा वातावरण होता है कौहरा उस पहाडों पर नाजनने की सला दे रहा है जब कौहरा हिलास पक्षी से भी पहाडियों में ना बसने की बात कह रहा है रूप शेखर को गीत का अर्थ यह समझा रहा है कि जो औरते गाना गा रहे हैं उसका यह मतलब है उसके बाद धीरे धीरे करते वे वे अपने गाओं तक पहुँचते हैं रूप चलते चलते अचानक उस जगा ठहर जाता है कहां जहां उसने अपने बड़े भाई भूप दादा को धक्का दिया था वे शेखर को बचपन की घटना बताने लगता है कि एक बार वे भागा था देवकुंड से और भूप दादा मतलब उसके बड़े भाईया जो हैं उसे खोजने के लिए उसी रास्ते पर आए और उसे घर ले जाने की बात कर रहे थे उसी स्थान पर उसने अपने भाईया से हाथ छुडाने के लिए उसे धका दे दिया था गूप दादा धलान में लुड़कते वे एक पेड़ पर जा अठके थे जिससे दोनों की जान बज़ गई और वहां से वे सुरक्षित आकर अपने गूप दादा और उपनी खरोचों पर पत्पों का रस डाल रहा था मतलब एक फ्लेश बैक में जाता है अपनी यादे ताजा करता है गूप दादा इस तरहां इस घटना के लिए खुद को कसूर वार समझते थे उन्हें लग रहा था कि यदि उन्होंने रूप का हाथ ना पकड़ा होता तो वह गिरने से बच जाता और इसी तरहां से वह अपनी यादों को ताजा करता हुआ बढ़ता जा रहा है अब दीरे दीरे वह परवता रोहन की बाते करता है वहां से जब वह आगे बढ़े दोनों मित्रों तो परवता रोहन की चर्चा करने लग जाते हैं जिसे हम कहते हैं आजकल बहुत सारे इंस्ट्यूशन भी कुल रखे हैं एडवेंचर क्लब जो हैं जहां पर खुद के लिए एडवेंचर मतला खुद के लिए जोखिम उठाना पसुदा भुब दादा के साथ घटी उक्त घटना के एक वश बाद ही रूप की भेट शेकर के पिता से हुई थी मतला जब वो धक्के वाली घटना हुई थी उसके बाद जो है रूप वापस गाउन छोड़कर आ जाता है और उसकी मुलाकात किसे होती है शेकर के पिता से उसके बाद उसकी पूरी जिंदगी बदल जाती है अवे परवता रोहन की शिक्षा ले लेता है और एक तरह का वैवसाय प्रारंब हो जाता है परवता रोहन से संबंदित रॉक पिटन एंकर रोप लेडर गार्डनिंग इ उनकी वें चर्चा करते वें चल रहे होते हैं शेकर तभी एक बड़ी खतरनाक सा एक रास्ता आता है संकरा सा राता रास्ता बैरो रॉकल नेरो वे होता है वहां पर अब दोनों घबरा जाते देखिए दोनों एक ग्यान लेकर आ रहे हैं मौंटिंग क्लाइमिंग की वै लड़का जो दो गोड़े लेकर आया है वै उन्हें धिरे जो इन Неट फॉप जय करता हूँ है उस संम्हाल जाहे से बहर निकाल ले जाता है और दोनों बड़े हैरान में रहे जाते तब ही रूप जो है शेला के बारे बात करता है शेला जिसे वह बहुत ज़ादा प्यार करता था महीर की नजर महीर जैसे ही शेला का जिक्राता है महीर जो गोड़ा चला रहा है लड़का वो एक दम से ध्यान देता है उनकी बातों पर क्या बात कर रही है रूप बताता है कि शैला जो है बेड जब चराने आया करता था तो शैला भी साथ में आती थी और शैला के लिए बहुत सारे चीज़े लेकर आया करता था शैला के साथ उसकी बीड़ों को भी वह चराता था लेकिन कुछ समय बाद उसे बाद चलता है कि शैला उससे नहीं उसके भाई जो भूप है उससे प्रेम करती है और उससे वह विवा करना चाहती है उसके बाद महीब जो है बहुत गुड़ा लेके चल रहा है यह बच्छों भूप उडास सा दिखता है उन दुनों को वह दोनों उससे बात करने की कोशिश करते हैं बार बार उसे बुलकारते हैं कि भी तुम भी कुछ बोलो तुम इतने छोटे से बच्छे हो तुम कहां से आए कैसे तुम्हें खोड़ा चलाना तुम इतने दूर अपने गाउं से आ जाते हो कहा है तुम्हारा गाउं बहुत सवाल पूछते हैं लेकिन मही कुछ बोलता नहीं वो बहुत उदास सा लगता है उन लोगों को और जब वो जादा पूछने का प्रयास करते तो महीर सिर्फ दो हो जाते हैं फिर क्या होता है अब आखरी पड़ाओं पर पहुंचते हैं मतला मही गाउं में उनका प्रवेश हो जाता है अपने गाउं जिस गंतव तक वे जाना चाते हैं रूप और शेकर वहां . पहुंच्छने के ऐद लोग उन्हें बहुत ही अद्पहचानी नजरों से देखते हैं निर्मिन निमेश या अब अलक उन्हें देखते रहते ही दो शहरी कहां से आए हैं और यहां क्या करने आए हैं तो रूप धीरे धीरे पहचाने का प्रयास करता है और वह पहचान लेता है तो दो लोगों से बात करता है कि भूप नाम का व्यक्ति हुआ करता था रांत सिंग हुआ करते थे जिनके दो बेटे थे भूप सिंग और रूप सिंग तो एक बुढ़ा व्यक्ति तुरंट ये बत वह कोई प्रतिक्रिया नहीं देता लेकिन एक गड़वाली में कहता है उसे बात करता है कि मतलब उसे समझ नहीं आ रहा है कि उसने क्या कहा तब ये एक वेक्ति आता है और वे बताता है कि हाँ वे रहते थे लेकिन एक बहुत बड़ी पाहाड खिसक कर उस गाहों पर जब गिर गया तो पूरा गाह उजाड हो गया इस कारण नहीं पता कि कौन कहां रहता है वो फिर बताता है कि भूप जो है इस पाहाड के उपर उ उसके उसी के उ integrity उसने अपना खर बना लिया है। आप रूप बहुत ध्यान से देख रहा होता है कि यह चटान के उपर घर तब से पदाए रूपको कि उसके माता पिता मारे गए, उसी पहाड के नीचे दब गए थे सारे उनके जानवार उसी पहाड के नीचे दब गए अब बहुत ज़ादा परिशान भी होता है कि किस तरह से मतलब इस जगह से भाग गया और कभी वापस आकर उसने ये खबर लेने का भी प्रियास नहीं किया कि क्या हुआ होगा उसके गाउं का उसके माता-पिता का उसके भाई का अब थोड़े से बलानी बलानी से भर जाता है और तभी भूप आतावा दिखता है पहाड से उतरता हुआ और जब लोग बताते हैं कि यह तुम्हारा भाई रूप सिंग है तो वह से मिलता है । वह कहता है कि तुम कहां थे जब पतर रिचर देता है कि मैंने आरोहन आप्ता परवटों पे चर्णने की विद्र सीखही है तो सब लोग हसना शुरू करते हैं क्यों हसने हैं क्योंनके लिए तो रोज का साओं प्रवतों पे चर्णना और उतरना को यह पैसे मिलते हैं इस चीजे गाम वालों के लिए बहुत हैरानी की थी और साथी साथ भूप के लिए भी भूप सिंग कहता है अच्छा तुमने शहर में जाकर ये परवता रोहन का कारे किया है तो इस परवत पे चड़ू उस परवत को देखते ही शेखर और रूप सिंग दोनो जिसने जहां लिया है वही से विद्या को उसने सीखा है तो उसमें क случаन की बनावट मन नहीं ही है वूप क्या करता है अपने मफलर से बान कर पहले रूप सिंग को चड़ा कर रख कर आता है फिर शेखर को भी बानता है और वहां चड़ः चड़ा देता आ कि उसे क्या दिखता है कि सरहां का वातावरण होता है वे हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे ठीके बचे तो जितना भी आपको पढ़ाया है जितना आपको एक कहानी का पहला भाग सुनाया उसे आप क्या करेंगे आप उसे एक बार किताब के द्वारा पढ़ें जिससे वेचिस आपके दिमाग में पक्की हो जाए ठीक है बचे